आप सबको मेरा प्रणाम आज मैं आपको थायरोड के लिए एक आशन का अभ्यास बताऊंगा जिसके सिंग गर्जना कहते हैं सिंग आशन भी इसको कहते हैं सेर कितरे दाढ़ना है आप और आपका थायरोड ठीक हो जाता है थायरोड को ठीक करने में बहुत सायक है अभ्यास तो कैसे करेंगे इस अभ्यास को सिंग आशन को वजरासन में बैठ जाए ऐसे गुटने को मोड़कर जो गुटने मोड़कर नहीं बैठ सकते जिनके गुटनों पेन है वो सामान्य आशन में भी बैठ सकते हैं लेकिन जो गुटने मोड सकते हैं वो इस प्रकार से बैठे हैं और गुटनों के बीज थोड़ा गैप करें ऐसे आगे से गुटनों को थोड़ा खोल ले अपनी हतेलियों को आपको इस प्रकार से विपरी दिसा में रखते हुए ऐसे आगे की तरफ जुकना है बोडी को आगे पूरी जीवा को बहार निकाल कर आपको करना है एक बार फिर से देखो पूरा फेस आपका एजदम लाल हो जाता है इसमें सेर की तरह वीरता आपके अंदर आती है और गले में पूरा वाइब्रेशन होती है तो इसे आप पांच बार से लेकर ग्यारा पंदरा बार जरूर करनें दीरे अभ्यास को बढ़ाना एक दम से पहले दस पंदरा बार नहीं करना है पहले हो सके तो आप तीम बार ही करें, पांच बार करें, ऐसे धीरे धीरे बढ़ाते जाओ, और उसके बाद फिर आप दोनों हतेलियों से ऐसे आपस में घर्शक करें, और अपने गले की असाज करें, उपर से नीचे की और गले में जो स्लाइब आ जाते हैं, उस अंदर ही ल अंहीं कमिदले के दर से भी छुटकारा मिलेगा को आप सब योग से जुड़े आयरवेद से जुड़े और अपने जीवन को स्वस्त बनाओ अपने भारत्य चिकित्सा पर विश्वास रखते हुए आप जीवन को यदि जीएंगे तो भारत चिकित्सा आईरवेद आपको जीवन जीने की एक कला भी सिखाती है और यदि कोई रोग हो जाता है तो उस रोग से कैसे आप छुटकारा पा सकते हैं वह भी आपको आईरवेद की माध्यम से साहता मिलती है तो आप सभी लोगों के लिए बहुत-बहुत सुबकामना है आप सब लोग 21 जून को स्वम योग करें अपने परिवार के साथ योग करें अपने मित्रों को परिरित करें और एक सुन्दर स्वस्त समाज के निर्माण में अपने सही योग करें तो आप 21 जू अच्छा हो ओ स्काइब करिए योग गुरु राजेश चनल को और बैल आइकन को प्रेस कीजिए हमारी लेटेस्ट वीडियो के अपडेट्स पाने के लिए